नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको खुजली की बीमारी जिसे स्केबीज़ कहते हैं उसके बारे में बताऊंगी। ये एक बहुत आम खुजली की बीमारी है जो एक तरह के छोटे से घुन जैसे कीड़े की वजह से लगती है। इस घुन को हम स्केबीज़ माइट कहते हैं। ये बहुत छोटी सी होती है और आंखों से दिखाई नहीं देती है। ये घुन हमारी त्वचा की ऊपरी सतहों में सुरंग बनाकर रहती है और इसके शरीर से जो केमिकल तत्व निकलते हैं उससे हमारी त्वचा में एलर्जी होती है और फिर खूब खुजली चलती है। स्केबीज़ एक लगने वाली बीमारी है। जो लोग कई दिनों तक नहाते नहीं हैं, अपने कपड़ों की और बिस्तरों की साफ़ सफाई नहीं रखते हैं, उनको ये बीमारी अक्सर हो जाती है। इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे देशों में जहाँ जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, गरीबी है, पानी की कमी है, बहुत सारे लोग एक साथ छोटी सी जगह में रहते हैं और साफ़ सफाई नहीं रखते, वहाँ पे लोगों को ये बीमारी बहुत होती है। ये हॉस्टल्स में या एक घर में रहने वाले सारे सदस्यों को एक दूसरे के साथ उठने बैठने, एक ही बिस्तरे में सोने से या एक दूसरे के कपड़े पहनने से भी लग जाती है। जो लोग कई दिनों तक नहाते नहीं हैं उनको ये बीमारी सारे शरीर में फैल जाती है। स्केबीज़ की बीमारी में सबसे ज़्यादा परेशान करने वाली बात है खुजली। खुजली बहुत होती है और पूरे शरीर में होती है और ख़ास करके रात को सोने के समय ज़्यादा खुजली होती है। कई बार बहुत खुजाने से त्वचा लाल हो जाती है, सूज जाती है और उसमें छोटे-छोटे पीले मवाद के दाने निकल जाते हैं। अक्सर इस बीमारी में खुजली होने के कारण लोग इसे फंगल इन्फेक्शन या एक्जिमा समझ लेते हैं और उसका इलाज एंटी फंगल की दवाइयों से या एक्जिमा की दवाइयों से करने लगते हैं। इसका नतीजा ये होता है कि ठीक से इलाज ना होने के कारण उनकी खुजली कम होने के बजाय बढ़ने लगती है। एक फ़र्क है एक्जिमा, फंगल और खुजली की बीमारी में, वो ये है कि खुजली की बीमारी सारे शरीर में हो सकती है लेकिन सिर में और चेहरे पे नहीं होती है। ये हाथ की उंगलियों के बीच में होती है, हाथों के साइड में होती है, हाथ की कलाइयों में आगे और पीछे होती है, पैर के तलवों के आसपास भी होती है और आदमियों के गुप्तांगों में ये कई बार लग जाती है।
अब हम बात करते हैं स्केबीज़ की बीमारी के ट्रीटमेंट की। खुजली की बीमारी वैसे तो बहुत परेशान करने वाली है, लेकिन इसका इलाज बहुत सरल है। इसे ठीक करने के लिए आप केमिस्ट से पाँच परसेंट Permethrin Cream ले सकते हैं। इस क्रीम को रात में सोने के पहले पूरे शरीर में गले से लेकर पैर के तलवों तक अच्छी तरह से लगा लें और सुबह उठकर गर्म पानी और नीम के साबुन से नहा लें। एक हफ्ते के बाद फिर से रात को पाँच परसेंट Permethrin Cream गले से लेकर पैरों तक लगाकर सोएं, फिर सुबह गर्म पानी और नीम साबुन से नहा लें। ये करने से इन्फेक्शन ठीक हो जाता है, लेकिन खुजली पूरी तरह ख़त्म होने में कुछ दिन लग सकते हैं। इसके लिए दस दिन तक आप रोज़ाना रात को सोने के पहले एक गोली लीवोसिट्रिज़ीन की खाएंगे तो खुजली आपको परेशान नहीं करेगी। Permethrin Cream के इलाज के साथ-साथ आपको अपने सारे कपड़े, बिस्तरों की चादरें, तौलिए आदि को खूब गर्म पानी और साबुन में डेटॉल डालकर धोना होगा। फिर गर्म इस्त्री से उनको प्रेस करना चाहिए। ऐसा करने से स्केबीज़ की जो घुन कपड़ों और बिस्तरों आदि में लगी रहती है वो मर जाती है, वरना गंदे कपड़ों से ये दोबारा आपको लग सकती है। घर के सारे सदस्यों को अपना इलाज एक साथ करना चाहिए। छोटे बच्चों को भी ये क्रीम आप लगा सकते हैं। छः महीने से कम बच्चों को ये ना लगाएं, लेकिन छः महीने से ऊपर बच्चों को आप ये क्रीम लगा सकते हैं। देखने वाली ये बात है कि इस क्रीम को चेहरे और सिर पर नहीं लगाना चाहिए और अपनी आंखों को इससे बचाना चाहिए। कई बार ये बीमारी पूरे शरीर में फैल जाती है और ऐसी हालत में आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेके आइवरमेक्टिन नाम की गोली खाना चाहिए, जिसको खाने से ये बीमारी पूरी तरह से अच्छी हो जाती है। दोस्तों, आशा है आपको मेरा वीडियो पसंद आया है। आपका कोई भी सवाल खुजली की बीमारी के, के लिए है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में उसको लिख सकते हैं। मैं उसका जवाब आपको अच्छी तरह से देने की कोशिश करूँगी। धन्यवाद।